Hello and welcome to geopolitics now. हाल ही में World Happiness Index की रैंकिंग सामने आई है, जिसे यूएन खुद निकालता है, और इस बार के World Happiness Index में लिखा है कि यूक्रेन के लोग भारत के लोगों से ज़्यादा खुश हैं। तो मुझे समझ नहीं आ रहा कि ये कैसे पॉसिबल है, क्योंकि यूक्रेन अंडर अटैक है, ये अपना वन फिफ्थ कंट्री खो चुके हैं, और इसीलिए कई रिपोर्टर्स ट्विटर पर कह रहे हैं कि it doesn't make any sense of the World Happiness Index. और इस बात में भी यूएन ने एक अजीब सा लॉजिक निकाला है। ये World Happiness Index की रिपोर्ट्स आपके सामने हैं और लगातार छः साल हो गए हैं फिनलैंड अभी भी टॉप पर है। यहाँ पर लोग ज़्यादा खुश फील करते हैं और एजुकेशन, लाइफ एक्सपेक्टेंसी और भी कई चीज़ें यहाँ पर टॉप पर हैं, तो उसके बेसिस पर फिनलैंड हमेशा टॉप पर दिखता है। अब पाकिस्तान की रैंक है 108, एक ऐसा देश जहाँ पर इनका एक्स पीएम कहता है कि मुझे मार देंगे, मुझ पर खतरा है, जहाँ पर लोग उनके मिलिट्री पर गुस्सा हैं और एक सिविल वॉर हो सकती है इसको लेकर, हर एक जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट ने कहा है। लेकिन तब भी पाकिस्तान की रैंक 108 और इंडिया की रैंक है 126। और इस इंडेक्स का एक्सपेक्ट ये है कि ये लोग फोकस करते हैं इन सभी एस्पेक्ट्स पर कि देश में करप्शन कितना है, लोग कितने जेनरस हैं, एक दूसरे की हेल्प कितनी करते हैं, और freedom to make life choices, life expectancy कितनी है, सोशल सपोर्ट कितना मिलता है, और जीडीपी पर कैपिटा उस देश का क्या है। तो ये क्राइटेरिया World Happiness Index में रखते हैं। ये क्वालिटी ऑफ लाइफ से रिलेटेड है, ना कि हैप्पीनेस से। इसमें ये हर देश के हज़ार या दो हज़ार लोगों से सवाल पूछते हैं कि देश में जो हो रहा है उससे आप खुश हैं। तो इंडिया में भी इन्होंने 130 करोड़ में से 2000 लोगों से पूछा, और ये सवाल जवाब भी यूएन खुद नहीं करता, बल्कि यूएसए की एजेंसी है, उनका उनका डेटा ये इस्तेमाल करते हैं और इंडेक्स तैयार करते हैं। और अगर इन्हें प्रॉपर एक हैप्पीनेस इंडेक्स बनाना है तो मेरे हिसाब से कम से कम तीस या चालीस हज़ार लोगों से पूछना ही चाहिए। यूक्रेन की रैंक देखकर सब तो शौक हैं ही, लेकिन इसराइल जैसा देश जहाँ पर इतने प्रोटेस्ट हो रहे हैं, और हाल ही में इसराइल में ऐसा लॉ पास किया गया जिससे इनके पीएम के अगेंस्ट कोई भी लीगल कार्रवाई नहीं हो सकती, क्योंकि इनके पीएम के अगेंस्ट काफ़ी प्रोटेस्ट हो रहे हैं इसराइल में। असल में इस इंडेक्स का सिर्फ नाम है 2023, लेकिन इन्होंने जो डेटा इसमें यूज़ किया गया है वो 2020 से 2022 तक का है, तो यूक्रेन इन्वेजन को इसमें इंक्लूड नहीं किया। तो ये जो इंडेक्स है इसमें तीनों साल का एग्रीगेट है, इसीलिए यूक्रेन की रैंक 92 है, टर्की की रैंक 106, पाकिस्तान की रैंक 108 और श्रीलंका की 112 है, जो फाइनेंशियल क्राइसिस में था। INDIA ने श्रीलंका को बचाया था, ये बात श्रीलंका खुद एडमिट कर चुका है। तो इंडेक्स में काफ़ी चेंजेस लाने की ज़रूरत है और हैप्पीनेस इंडेक्स ऐसा होना चाहिए जो दुनिया की रियल पिक्चर को रिप्रेजेंट करता हो, ताकि हम सभी उसी के बेसिस पर हम दुनिया में हैप्पीनेस को इंक्रीज कर सकें। और अब आप सब मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि क्या आप इन, इस रैंकिंग से खुश हैं या फिर अगर आप होते तो ऐसे कौन से क्राइटेरिया हैं जो आप इनमें ऐड करते या फिर रिमूव करते। And now thank you for listening.